जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Uday में। तो दोस्तों आप कैसे हैं? आशा करता हूं कि आप बहुत अच्छे होंगे और अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं important question related to all exam. दोस्तों सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि दोस्तों परीक्षा में बार बार रिपीट हुए हैं और आगे पूछे जाने की संभावना है। दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि द टर्बनेटर किस खिलाड़ी का उपनाम है। क्या है क्वेश्चन दोस्तों? द टर्बनेटर किस खिलाड़ी का उपनाम है? दोस्तों हम पहला क्वेश्चन देखते हैं कि डायलिसिस का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों डायलिसिस का जो प्रयोग किया जाता है या गुर्दे के इलाज में किया जाता है। तो दोस्तों गुर्दे का इलाज जो किया जाता है वो डायलिसिस के द्वारा किया जाता है। दोस्तों जिसमें क्या होता है कि डायलिसिस एक मैन मेड दोस्तों कृत्रिम प्रक्रिया होती है जिसमें कि ब्लड को फिल्टर करने का कार्य किया जाता है। आगे दोस्तों हम देखते हैं कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है। दोस्तों महात्मा गांधी राष्ट्रीय उद्यान जो है यह अंडमान निकोबार में स्थित है। कहाँ स्थित है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। दोस्तों अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी जो है यह है पोर्ट ब्लेयर। क्या है दोस्तों? पोर्ट ब्लेयर है। आगे दोस्तों हम देखते हैं कि कजरी नृत्य किस मौसम में किया जाता है। तो दोस्तों जो कजरी नृत्य होता है यह बरसात के मौसम में किया जाता है। कब किया जाता है? बरसात के मौसम में किया जाता है। दोस्तों आगे क्वेश्चन हम देखते हैं कि डीआरडीओ ने भारत के किस राज्य में फायर सेफ्टी ट्रेनिंग शुरू की है। दोस्तों डीआरडीओ जिसका फुल नेम होता है डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, इन्होंने भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में फायर सेफ्टी ट्रेनिंग शुरू की है। दोस्तों डीआरडीओ ने कहाँ पे फायर सेफ्टी ट्रेनिंग शुरू की है? तो दोस्तों यह उत्तर प्रदेश में शुरू किया है। दोस्तों भारत का राज्य उत्तर प्रदेश जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है और दोस्तों उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ जो कि गोमती नदी के किनारे स्थित है। बात करते हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के, तो दोस्तों उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं तथा गवर्नर आनंदीबेन पटेल हैं। आगे दोस्तों हम देखते हैं कि मारुति नृत्य किस मारुति नृत्य भारत के किस राज्य में किया जाता है। तो दोस्तों मारुति नृत्य जो होता है यह भारत के सिक्किम राज्य में किया जाता है। दोस्तों सिक्किम जो है जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है और दोस्तों सिक्किम की राजधानी क्या है? गंगटोक है। क्या है दोस्तों? गंगटोक है। आगे दोस्तों हम देखते हैं कि आई आई सी एस दोस्तों जिसका फुल नेम होता है इंफॉर्मेटिका इंटेलिजेंट क्लाउड सर्विसेज। क्या है दोस्तों? इंफॉर्मेटिका इंटेलिजेंस क्लाउड सर्विसेज। दोस्तों इसके पहले भारतीय निदेशक कौन थे? दोस्तों आई आई सी एस के जो पहले भारतीय निदेशक थे वो थे डॉक्टर सी वी रमन। कौन थे दोस्तों? डॉक्टर सी वी रमन थे। आगे दोस्तों हम देखते हैं कि इक्तादार प्रणाली की शुरुआत किसने की थी। तो दोस्तों इक्तादार प्रणाली की शुरुआत जो किए थे वह इल्तुतमिश किए थे। किसने किया था? इल्तुतमिश ने किया था। आगे दोस्तों हम देखते हैं कि स्वतंत्र भारत के पहले विदेश मंत्री कौन थे। तो दोस्तों स्वतंत्र भारत के जो पहले विदेश मंत्री थे ये थे जवाहरलाल नेहरू। कौन थे दोस्तों? जवाहरलाल नेहरू थे, जो कि दोस्तों भारत के प्रथम प्रधानमंत्री भी बने थे।
आगे दोस्तों हम देखते हैं, जलियांवाला बाग नरसंहार के लिए जिम्मेदार जनरल डायर को की गोली मारकर हत्या किसने की? दोस्तों जलियांवाला बाग नरसंहार के लिए जो जिम्मेदार जनरल डायर था उसको गोली मारकर, गोली किसने मारा था? तो दोस्तों उसको गोली मारा था उधम सिंह ने। किसने मारा था? उधम सिंह ने मारा था। आगे दोस्तों हम देखते हैं कि भारत में दलदली भूमि कहाँ पाई जाती है? तो दोस्तों भारत में जो दलदली भूमि पाई जाती है सुंदरबन के डेल्टा में पाई जाती है। आगे दोस्तों हम देखते हैं अगला क्वेश्चन कि भूमध्य रेखा पर दो देशांतरों के बीच की दूरी लगभग कितनी होती है? तो दोस्तों भूमध्य रेखा पर दो देशांतरों के बीच की दूरी जो होती है वह 111 किलोमीटर होती है। कितनी होती है दोस्तों? 111 किलोमीटर होती है। आगे दोस्तों हम देखते हैं कि किस देश को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है। दोस्तों जो फिनलैंड देश है इसे हजार झीलों की भूमि कहा जाता है। दोस्तों बात करते हैं फिनलैंड की राजधानी की। दोस्तों फिनलैंड की राजधानी जो है वह है हेलसिंकी है। क्या है दोस्तों? हेलसिंकी है। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अंडमान निकोबार से किस जलाशय, अंडमान निकोबार से किस जलाशय से अलग होता है? तो दोस्तों अंडमान निकोबार से किस जलाशय से अलग होता है? तो दोस्तों वो होता है टेन डिग्री चैनल। कौन होता है दोस्तों? Ten degree channel. या दोस्तों इसे ऐसे पूछा जाता है कि अंडमान और निकोबार को कौन सा चैनल अलग करता है? तो दोस्तों वो होता है टेन डिग्री चैनल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? तो दोस्तों विश्व का जो सबसे बड़ा द्वीप समूह है वो है दोस्तों ग्रीनलैंड। क्या है दोस्तों? ग्रीनलैंड है। स्वेज नहर किसको जोड़ती है? तो दोस्तों स्वेज नहर जो है यह लाल सागर को भूमध्य सागर से जोड़ती है। दोस्तों स्वेज नहर जो है यह लाल सागर को भूमध्य सागर से जोड़ता है। आगे दोस्तों हम देखते हैं कि किस राज्य का समुद्र तटीय सीमा सबसे लंबा है। तो दोस्तों किस राज्य की समुद्र तटीय सीमा सबसे लंबी है? तो वो है दोस्तों गुजरात। कौन है दोस्तों? गुजरात है। बात करते हैं दोस्तों गुजरात की राजधानी। तो दोस्तों गुजरात की राजधानी जो है वो होती है गांधीनगर। क्या है दोस्तों? गांधीनगर है। भारत में झीलों का शहर किसे कहा जाता है? तो दोस्तों भारत में झीलों का शहर जो कहा जाता है यह उदयपुर को कहा जाता है। किसे कहा जाता है दोस्तों? उदयपुर को कहा जाता है। बात करते हैं दोस्तों उदयपुर के बारे में। तो दोस्तों उदयपुर जो है यह राजस्थान राज्य में स्थित है, जो कि दोस्तों भारत का सबसे बड़ा राज्य है। और जो कि दोस्तों थार मरुस्थल है, यह भी भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल है, जो कि राजस्थान में ही है। आगे दोस्तों हम देखते हैं तिब्बत में से होकर बहने वाली सांगपो नदी को भारत में किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों तिब्बत में से होकर जो बहने वाली सांगपो नदी है इसे भारत में ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी है यह भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य से प्रवेश करती है। बात करते हैं दोस्तों अरुणाचल प्रदेश की राजधानी की। तो दोस्तों इसकी राजधानी है ईटानगर। क्या है दोस्तों? ईटानगर है।
आगे दोस्तों हम देखते हैं कि कालीबंगा सिंधु घाटी स्थल स्थित है। दोस्तों कालीबंगा और सिंधु घाटी जो स्थल है यह कहाँ पे स्थित है दोस्तों? यह राजस्थान में स्थित है। कहाँ है दोस्तों? राजस्थान में स्थित है। और दोस्तों राजस्थान की राजधानी है जयपुर, जिसे कि पिंक सिटी कहा जाता है। अंकोर वाट मंदिर कहाँ स्थित है? तो दोस्तों अंकोर वाट मंदिर जो है यह कंबोडिया में स्थित है। कहाँ स्थित है? कंबोडिया में स्थित है। बात करते हैं दोस्तों कंबोडिया की राजधानी की, तो दोस्तों कंबोडिया की राजधानी है अंकोर वाट की राजधानी है दोस्तों कंबोडिया। क्या है दोस्तों? कंबोडिया की राजधानी दोस्तों नॉम पेन। क्या है? नॉम पेन है। आगे दोस्तों हम देखते हैं भारत में भाखड़ा बांध निर्मित है। दोस्तों भारत में जो भाखड़ा नांगल बांध है यह कहाँ स्थित है? तो दोस्तों यह सतलज नदी पर स्थित है, जो कि हिमाचल प्रदेश में है। दक्षिण की गंगा के नाम से जानी जाती है। दोस्तों दक्षिण के गंगा के नाम से किस नदी को जाना जाता है? तो दोस्तों वो नदी है कावेरी। कौन सी नदी है दोस्तों? कावेरी नदी है, जिसे कि दक्षिण की गंगा कहा जाता है। दुनिया के सबसे बड़े नागार्जुन सागर बांध का निर्माण किस नदी पर किया जा गया है? तो दोस्तों नागार्जुन, अर्जुन दोस्तों अर्जुन के जो मित्र थे वो थे कृष्ण, और नागार्जुन सागर जो बांध है यह कृष्णा नदी पर स्थित है, जो कि दोस्तों कहाँ पर है? तो यह आंध्र प्रदेश में स्थित है। ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ स्थित है दोस्तों? ग्रेट बैरियर जो रीफ है यह ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। दोस्तों प्रशांत महासागर में स्थित है। कहाँ स्थित है? प्रशांत महासागर में स्थित है। दोस्तों विश्व का जो सबसे बड़ा महासागर है वो है प्रशांत महासागर, और विश्व का सबसे गहरा महासागर है जो है वह भी प्रशांत महासागर है, जिसकी दोस्तों गहराई जो है वह मारियाना ट्रेंच को दी जाती है। दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा, दोस्तों दुनिया का सबसे बड़ा जो डेल्टा है वो है सुंदरबन का डेल्टा, जिसे कि गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी मिलकर बनाती है। भारत किस देश के साथ सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है? तो दोस्तों भारत का वह पड़ोसी देश है बांग्लादेश, जिसके साथ भारत अपनी सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है। बात करते हैं दोस्तों बांग्लादेश की, तो दोस्तों बांग्लादेश की राजधानी है ढाका, वहाँ की करेंसी है टका, और दोस्तों बांग्लादेश का जो राष्ट्रीय खेल है वो है कबड्डी। किस राज्य में सबसे अधिक वन प्रतिशत है? दोस्तों भारत के किस राज्य में सबसे अधिक वन प्रतिशत है? तो दोस्तों वो है राज्य मध्य प्रदेश। कौन है दोस्तों? मध्य प्रदेश है। और दोस्तों मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। और दोस्तों मध्य प्रदेश को भारत का हृदय भी कहा जाता है। आगे दोस्तों हम देखते हैं फूलों की घाटी कहाँ स्थित है? तो दोस्तों फूलों की घाटी जो है यह चमोली उत्तराखंड में स्थित है। उत्तराखंड की राजधानी है दोस्तों देहरादून। क्या है दोस्तों? देहरादून है। वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? दोस्तों वन अनुसंधान संस्थान जो है यह भी देहरादून में है।
कौन सा अलकनंदा और भागीरथी नदियों के संगम का केंद्र है? तो दोस्तों कौन सा स्थान है जो कि अलकनंदा और भागी भागीरथी नदियों के संगम का केंद्र है? वह है दोस्तों देवप्रयाग। कौन है दोस्तों? देवप्रयाग है। दोस्तों इसमें हमने महत्वपूर्ण तीन क्वेश्चन, थर्टी क्वेश्चनों का अध्ययन किया जो कि दोस्तों परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। और दोस्तों मैंने आपसे स्टार्टिंग में एक क्वेश्चन पूछा था कि द टर्बनेटर किस खिलाड़ी को कहा जाता है? तो दोस्तों द टर्बनेटर जो है यह हरभजन सिंह को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? हरभजन सिंह को कहा जाता है। दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।